वेलकम टो आल माई डियार फैंड इन माई यूटूब चैनल सत्यंदर घ्यान संसान देखिए पिछले वीडियो लक्षर में हमने human neural system के अंतरगत central neural system जिसमें की brain और spinal card included थे और peripheral neural system जिसमें की जिसको की somatic neural system और autonomic neural system में डिवाइड किया गया था फिर हमने autonomic neural system के अंतरगत हमने देखा था कि किस तरीके से sympathetic neural system और parasympathetic neural system है तो दोखिए आज हम जो discuss करने वाले हैं उसी के आंगे चैप्टर में neurons are the structural and functional unit of neural system जैसा कि आप सब भी लोग जानते हैं कि जो neurons होते हैं वो neural system की structural and functional unit होते हैं it is a longest cell of the body और यह सबसे longest cell होते हैं body के it can detect, receive and transmit stimulus तो फिर क्या it is a composed three major parts cell body, dendrites and axon तो यह दो-तिन पॉइंट हैं आप इनको याद कर लें कि यह functional noise structure unit होते हैं निवरांस longest cell of the body होते हैं और detect, receive and transmit stimulus का यह काम करते हैं इसके बाद इसमें तीन major parts होते हैं cell body, dendrites and axon ठीक है फ्रेंट्स चलिए अब हम मूब करते हैं structures of neurons की ओर देखिए हमने अभी बताया कि cell body, dendrites और neuron के तीन structures होते हैं तो देखते हैं बन-बाई-बन क्या है कि इट कंटेंज साइटोप्लाज विर्ट टैपिकल cell organelles इट्स कंटेंज ग्रेनुरल बाडी का निर्सल्स ग्रेनुल्स देखिए तो फिकर में हम आपको दिखाने की कुछिस कर रहे हैं कि किस तरीके से देखिए यहां पे जो यह का निर्सल्स ग्रेनुल्स इसमें जिसको निर्सल्स बोला गया है यह भुम अब देखिये धिक है अब देखिये इसके बाद हम देख रहे तो ह कि highly branched तो यह highly branched होते हैं जैसा कि आप देख रहें फिगर में फिर इड़ाइट मैसेज टूवार्ड असे बोड़ी यानि कि यहां से मैसेज यह सेल बोड़ी में यहां कंडूक्ट करते हैं अब हम बात करते हैं एक्जाम में इसे इसे लाग के लिए और यह अभी होते हैं और जो रिसे और different fiber होते हैं बहुत important आपसको याद कर लिजेगा ताकि आपको confusion ना हो एक्जाम में फिर क्या देखिए it contains message away from cell body to synapse और neuromuscular junction तो इनका function क्या है यह cell body से दूर यह function को message को यह conduct करते हैं synapse और neuromuscular तो यह तरीके से यह structure है आपका नर्व का देखिए तो आप देख पा रहे होंगे जैसे कि यह एक्जान है तो अब हम इनकी चर्चांगे करेंगे इस तरीके से देख लिएगा यह डेंडाइट्स है और यह cell body है फिर यह एक्जान है चलिए और आंगे की जो चीज़ें उनको हम डिसकस करते हैं बारी बारी से अच्छा अब फ्रेंड वीडियो को बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा सुनिएगा क्योंकि मैं आंगे दो कुछन पुछने वाला हूं जो कि आपके एक्जामनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जैसा इस मैंने पिछली वीड पिर्व और अर्नमयलनेंटिट गय्र तो देखिए में में कहोता ह्मनेटिट गय्रिक तो इनवाग्म ट सेल डिच वे फॉर में माईलिन तो das होती है और उसके विच फॉर्म से मायलेंज सीथ एराउंड एकजान यानि एकजान के चारवर मायलेंज सीथ होती है जिसको तो दा प्लेस वेर मायलेंज सीथ इस नौट प्रजेंट ऑन दा मायलेंज टिन फाइबर इस काड़ नौट ऑफ रैंवियर इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहां पर जो यह मायलेंज सीथ नहीं प्रजेंट होती है यानि यह अप्सेंट होती है मायलेंज सीथ उसको हम जो अरिया होता है उसको हम नौट ऑफ रैंबियर बोलते हैं connection of nerve impulses from node to node is a jumping manner hence conduction is very fast यानि कि malnated nerve fiber में जो connection होता है वो node to node होता है इसलिए यह बहुत ही fast होता है ठीक है चलिए तो it is a found in spinal or canion nerves ठीक है तो आप यह याद करिए काइसमें कौन-कौन से point important है यह point important है कि यह spinal और यहां पर मालेंट जो शीत है वह नहीं प्रेजन्ट होती है और इन प्रेजन्ट होती है बात करते है तो नौल मालेंट इर्व फाइबर की बात करते हैं जिसमें जो स्ट्ट होता है और यह कहां पर होता है यह आप अर्व निवर शिश्टम में बाया जाता है तो आप देखिए का इसमें जो नौर्मालिटि सीथ होता है उसमें मैलनसीद absent होती है और उसमें connection बहुत ही fast होता यह आपसे question है जिसको कि आपको solve करना है comment box में लिखके क्या है कि आपको यह बताना क्या node of rain beer non-myelinated nerve fibers में पाए जाएंगे यह आपको बताना है comment box में क्या node of rain beer non-myelinated nerve fiber में पाए जाएंगे दूसरा question NCRT में दिया गया है जोगी हमने आपको पिछले वीडियो lecture में इस चीजों की discuss कर लिया था multipolar और bipolar और unipolar neurons कहां पाए जाते हैं यह question आ चुका है नीट में आप इनको तीनों को तयार करिएगा और comment box में लिखेगा कि multipolar bipolar और unipolar neurons कहां पाए जाते हैं और पहला है question की node of our mirror क्या non mild trainer fire में पाए जांगे तो ठेक है friends आज की वीडियो में इतना ही दोस्त अगर वीडियो पसंद आयो तो click please please click on like button if you are watching first of first of all my video then subscribe my channel and if you are already subscribe my channel then very very thank you and wishing you very very happy a day and you will very prepare very well I think also or thank you for watching this video मिलेंगे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिया पढ़ते रहिये और इसी तरीके से आंगे बढ़ते रहिये मैनत करते रहिये thank you for watching